पढ़ाई कर रहे होंगे लेकिन बच्चो अभी ऐसा हो सकता है कि बहुत सारे बच्चे बिचारे पढ़ाई नहीं कर पा रहे होंगे board exam सर पे आ चुका है board exam होने बाले है फरबरी में इसके पहले शुरू हो जाएंगे आपके practicals और कोई त्यारी नहीं हो पाई है तो परिशान होने की ज़रूरत नहीं है इतना बड़ा headache लेने की ज़रूरत नहीं है कोई ये ऐसी समस्या नहीं जो rocket science हो हल ही नहीं हो ठीक है अब तो rocket science में इंडिया बहुत आगे पहुच गया है तो ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज का समधान नहीं हो समधान आपके पास में ही है ठीक है क्या समधान है उसे कैसे हम हल कर सकते हैं board exam में कुछ तयारी नहीं भी की है तब भी अभी से सुधर कर हम अपने अंदर प्रियास करके November, December, January में इतना बहतरी प्रियास कर सकते हैं कि अपने exam में, अपने board exam में marks को 95% तक गेन करा सकते हैं और ऐसा होगा आप सभी के सामने आप सभी के सामने जब क्या होगा आपके माता-पिता जो होगे आपके अखवार में newspaper में आपके लिए क्या देखेंगे बेटा आपके जब तस्बीर देखेंगे तो उनका जो सीना होगा वो गर्व से चोड़ा हो जाएगा पूरे महले में आपकी फोटो दिखाते घूमेंगे कि देखिए बेटा हमारा बेटा है उसकी आज फोटो निकली है अखवार में है ना तो कितना गर्व का महल होगा वो कैसे आ सकता है कैसे आप अभी से त्यारी करके इन दो तीन महीनों में ही अपना बहतरीन प्रदर्शन कर कि आप बन सकते हैं क्या टॉपर बन सकते हैं ठीक है बच्चे तो देखते हैं यहाँ पर कैसे हम टॉपर बन सकते हैं तो हमने एक छोटा सा काम करना है कुछ चीज़ों पर काम करना है सबसे पहले काम करना है आपको टाइम टेबल पर क्या चीज़ होती है टाइम टेबल सर टाइम टेबल हम रोज बनाते पर फॉलो नहीं कर पाते हैं, रोज हम सोचते हैं कि सुबाद 6 बजे उठेंगे, 8 बजे तक यह करेंगे, कुल अधतून करेंगे हैं न, और अपना लाश्ट टाइम तक हम अपना जो टाइम टेबल होता है, इसे इतना बर्डन बना लेते हैं, उसे इतना बड़ा बना लेते हैं कि इसा 16 घंटे की स्टेडी का बना लेते हैं, और वो कभी एचीवी नहीं हो पाता है, तो आप बिलकुल परशान ना हो, टाइम टेबल बनाते रहें, बनाते रहें उसमें कोई दिक्कत नहीं टाइम टेबल बनाने से आपके लिए हो सकता है साथ टाइम टेबल आपको एक वीक तक काम करने के लिए हो तो हमें से छोटा छोटा टाइम टेबल बनाए वन वीक काम करने वाला टाइम टेबल बनाए कोई परशान होनी की जुवत नहीं है, ठीक है, कि आप टाइम टेबिल को बिल्कुँ वर्क नहीं कर पा रहे हो, आप देखोगी उस टाइम टेबिल में आपने कितने परसेंट तक चीजों को एचीव किया है, तो हो सकता है आपको हर एक वीक में टाइम टेबिल बनाना पड़ और संडे को उसका क्या करना है, टेस्ट करना है, एनलिसिस करना है कि हम इस टाइम टेबिल को कितने हद तक एचीव कर पाए, है ना, तो परशान नहीं हो ना, अपने कमफर्ट जोन के हिसाब से जैसे कुछ बच्चे क्या होते हैं, वो दिन में जगने वाले होते हैं, दिन म ज़्यादा बहतर पर सकते हो और रात में, कुछ टिप्स हैं कि आप दिन में पढ़ने के लिए क्यालो, जब आप दिन की शुरुआत करो, तो आप किसी भी दिन उठकर जब दिन की शुरुआत करो, चाहें आप बारा बजे उठ रहे हो, चाहें आप दस बजे उठ रहे हो, जो last day में पढ़ा है उसका revision करना है और जब सोने जा रहे हैं जब भी आप सोने वाले बच्चे हों आप मालो हम कुछ बच्चे होते हैं क्या करते हैं वो सर 8 बजे 9 बजे सो जाते हैं और क्या बजे उड़ते हैं वो सुबा 8-10 बजे तक यहां 8 बजे तक आराम से उठ पाते हैं ठीक है तो आप चाहे कभी भी सोने बाले हूँ अपना एक नियम बनाना कि मुझे सोने से पहले एक घंटा रखना है फ्री और उस एक घंटे में मैं जे सब कुछ रवाइस करना है सब कुछ पढ़ना है सब कुछ देख के सोना है जो जो मैंने दिन भर में पढ़ लिया है तो जो जो दिन भर में पढ़ रखा है उन सब का करना है बेटा लास्ट टाइम पे क्या करना है रिवीजन हमें अपनी study का plan मनाना होगा एक छोटा सा plan मैं आपको यहाँ पे tips दे सकता हूँ कि कैसे आप अपनी study को बहुत बहतरी बना सकते हैं छोटे से अपने जो भी आपका study plan है schedule है उसमें दो चीजों को add करके क्या add करना है complete all video lecture live यानि कि आपको जो part 647 से जितने भी video lecture provide कराए जा रहे हैं उन्हें live लेनी की कोशिश करिए live लेनी की आदत से क्या होगा आप teacher के साथ interact कर पाएंगे आप उस video lecture पर अपने interest के साथ last तक जुड़े रहेंगे patients के साथ में और ये आपके लिए beneficial होने वाला है आप अगर सोच रहे हैं कि recorded lecture को बाद में देख लेंगे तो बाद बिटा कभी नहीं होता है है ना तो आदत डालिए कि आपको क्या करना है आपको revision करना है और कोई भी topic मान लीजिए कोई topic ऐसा आ रहा है जो आपने पहले पढ़ लिया है या कहीं पढ़ रखा है तो उसके लिए revision हो जाएगा उस live class में और अगर आपके वो topic नहीं पढ़ा हुआ है तो क्या होगा आपके लिए उस topic में चीज़े समझ में आने लगेंगी कौन-कौन सी important चीज़े हैं तो आपको जो video lecture provide करा लगातार कई बर्शों तक आने वाले papers पे analysis किया है और ये उसका conclusion निकाल के दिया है कि जो हम आपको YouTube पर दे रहे हैं ठीक है जो आपको हम applications पर दे रहे हैं ये आपका हमारी team का एक बहुत बर्शों की की गई क्या है आपके एक प्रकार से क्या गई research है बर्मास सीरीज में जो जो question होंगे आपके लिए ये assure करता हूँ कि 100% board exam से आने वाले questions होंगे वो question paper ये हम बाद में challenge भी करेंगे कि हमारे ये बर्मास सीरीज से कितने percent question आपके हर एक set में फसे हैं तो आपका चाहिए board exam का कोई भी set क्यों ना हो उन सभी में सारे के सारे question होंगे आपके बर्मास सीरीज से ही फसने वाले हैं तो इन दोनों चीज़ों को add करके चलिएगा और आपकी लिए क्या होगा board exam में टॉपर बनना हो जाएगा बहुत जादा आसान ठीक है बच्चे last में हमें एक चीज याद रखनी है जो हमारी study के लिए एक बहतर लक्ष तक पहुचाएगी जो हमारे लिए क्या करेगी अपने लक्ष को प्राप्त करने में बहुत मददगार होगी कौन सी बेटा हमें देखना है हमेशा करते रहना है revision and tactics ठीक है आपने जो topic पढ़ लिया है चाहे maths का पढ़ा हो चाहें physics का पढ़ा हो biology का पढ़ा हो chemistry करा हो उसमें बहुत ज़्यादा important चीज क्या है revision revise करना है बारबाद चीज को revise and tactics ये आपकी बहतर जो capsules हैं जो आपकी किसी भी बीमारी को दोस्त कर देंगे चाहें बोड exam की बीमारी क्यों न हो ठीक है चाहें कोई भी exam की चीज क्यों न हो आपके लिए क्या करना है revision करना है multiple times revision करना है कोई chapter आ गया तो ये नहीं सोचना है कि हम उसमें hero बन गया है बहुत ज़्यदा अच्छे कर पा रहे हैं ठीक है तो आप अच्छा भले ही कर पा रहे हो लेकिन उसमें जब तक बहतरीन बहुत बहतरीन नहीं हो जाएंगे तब तक आप completion में fight नहीं कर पाएंगे ठीक है बच्चे तो board exam में ये आपके लिए समझे ये मंत्र है क्या करना है revision करना है चीजों का बार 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 याद करना है सर एक बार याद हो गई है कोई बात नहीं दूसरी बार कीजिए याद होने के बाद भी चीज़ें आपको miss concept हो चुकी होंगी और याद रखिएगा NCRT जो आपके में लग हुई है इतनी बहतरीन किताब है इतनी बहतरीन आपकी किताब है आप जितनी बार भी क्यों ना पढ़ेंगे आप चाहें दसमी बार NCRT की लाइन को वर्ड वाई वर्ड पढ़ रहे हो तब भी दसमी बार आपको लाइन में पढ़ने पर कुछ ना कुछ बहतरीन चीज याद हो जाएगी बहतरीन चीज पता लगेगी आपके sense से वो बहतरीन चीज डवलप होगी तो NCRT जो बुक है आपकी क्या है आपकी practice करने वाली बुक है लगातार ग्रो करने वाली बुक है ठीक है और इस बुक का सबसे बहतर solution मिल रहा है पार्ट चाला 247 पर चाहे उसकी live classes हो ठीक है चाहे यूटूब पर होने वाली classes हो उन सभी पर हम full NCRT पर ही based काम करते हैं जिससे आपका जो board exam है और जो आपका competitions है उनके बीच का gap क्या हो सके बेटा कम हो सके और आप लोग एक board exam के सिर्फ एक puppet ना बने रहें बलकि अपना जो board exam का जलबा है जो आपने board exam में done करके दिखाया है वही आप किसी competition में भी कर सके ठीक है competition में भी proof कर सके ऐसा कई बार होता है आपने देखे होंगे टॉपर बहुत बड़े बड़े टॉपर बने रहते हैं 90%, 92%, 95% पर जब उनका competition का result आता है तब क्या होता है सर 0, डबबा, कुछ नहीं आता होता है उनको तो इसका मतलब क्या है वो सिर्फ ऐसे लोग थे जो सर्फ सिर्फ ग्यान प्राप्त कर रहे थे जो सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे थे चीजों को पड़े रहे थे, पड़े रहे थे रट्टा मार रहे थे, जीजे समझ में नहीं आ रही थी पर आपके लिए चीजों को समझना है और समझने के लिए कहा आना पड़ेगा, समाधान एक ही है, पाट साले डू फोर सैबें, ठीक है बचे, तो हम लोग क्या करने वाले हमारी पूरी टीम इस बात पे लगातार अध्यन करती रहती है, कि कैसे क्या किया जाए, कैसे आपके लिए बहतर से बहतरीन कंटेंट करना है, रवाइस करना है, चैप्टर माली जी आपने पढ़ लिया, बहुत अच्छे से आ गया है, चलिए कोई बात नहीं क्या करा, एक टाइम निकाला संडे का किसी दिन, और रिवीजन कर डाला पूरे चैप्टर का, उस पर लगाए हुए सारे प्रेक्टिस सेक्शन कर ड आएगी, ठीक, कितने भी आपके माक्स आए हो, तो अपर्स हमेशा यूपी बोर्ड में क्या होते हैं, दो चार छे ही होते हैं, जो आपके निउस्वेपर की फस्ट बेंच पर आते हैं, ठीक, तो वो मुमेंट अपने लिए, अपने मम्मी पापा के लिए जरूर क्रियेट क